हेलो दोस्तों, मैंने आज एक नाश्ता बनाया है, वो भी एकदम कम खर्चे में और कम बजट में और कम ऑयल में बनाया है। इसे मैंने कैसे बनाया तो मेरी रेसिपी एंड तक ज़रूर देखना और मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो यहाँ पर देखिए बहुत ही सॉफ्ट बनाए हैं, तो इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए बनाते हैं। तो यहाँ पर एक बाउल ले लिया, उसमें मैंने डेढ़ कटोरी आटा डाल दिया है गेहूँ का। उसमें आधी से पौन कटोरी मैंने रवा डाल दिया है, सूजी डाल दी है। अब इसमें डाल देंगे पौन कटोरी दही, खट्टी वाली दही है ये। अभी उसी दही की कटोरी से लेकर पानी हम इसमें डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका बैटर बना देना है। तो यहाँ पर देखिए अच्छे से घोल बन चुका है इसका। अब इसमें डाल देंगे नमक और हल्दी। नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग लेना है। और इसमें हल्दी जीरा भी डाल दिया है। अब इसमें डाल देंगे कसूरी मेथी। कसूरी मेथी मैंने थोड़ा ज़्यादा ली है, तो हाथों से क्रश करके डाल दी है मैंने, तो यहाँ पर डाल देना है। अब इसमें डालेंगे सब्जियाँ। सब्जियाँ में मैंने प्याज लिया है, टमाटर लिए है, मिर्च लिए। आप इससे ज़्यादा भी सब्जियाँ ले ले सकते हैं, पत्ता गोभी वगैरह, गाजर वगैरह भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने मिर्ची थोड़ा कम डाली है, अगर मुझे लगेगी तो मैं बाद में डालूँगी। तो यहाँ पर मिर्ची और नमक आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा ले सकते हैं। बैटर अच्छे से मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद में 10 मिनट तक रेस्ट करने के लिए रख देंगे, क्योंकि इसमें सूजी है तो फूलने के लिए समय लगता है। तो यहाँ पर देखिए मैंने रख दिया है। तो अब 10 मिनट के बाद में हम गैस पर तवा रख देंगे और ऑयल लगा देंगे। अब यहाँ पर बैटर डाल देंगे, चीला बना लेंगे। हाँ, ये एक तरह का चीला ही है, इस तरह से भी बना सकते हैं या फिर आप अपने सांचे में भी ये बैटर डाल के बना सकते हैं। तो दोनों तरह से नाश्ता बनता है, जैसे चाहे वैसे बनाइए। ये नाश्ता आप टिफ़िन में भी दे सकते हैं या फिर नाश्ते पे भी खा सकते हैं। फिर सुबह शाम जब चाय बनाते हैं ना तो उसमें भी आप आप खा सकते हैं। तो जिस तरह जिस तरह से बनाओ उस तरह से ये बेहतरीन नाश्ता बहुत ही बढ़िया है, इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने ऑयल डाल दिया है साइड से, किनारों से। अब लिड लगा दिया है। अब यहाँ पर किनारों से पकने देंगे। तो यहाँ पर किनारों से पक चुका है, अब इसे पलटा देंगे। इस तरह से पलटा देना है आराम आराम से, क्योंकि ये टूट जाता है तो फिर आराम से करना बहुत ही ज़रूरी है। तो यहाँ पर देखिए पलटा देंगे। एक साइड से पक चुका है, दूसरे साइड से पका लेंगे। तो यहाँ पर एक चीला बन चुका है, तो इसे निकाल लेंगे। इसी तरह से सारे बना लेंगे।
तो यहाँ पर दूसरा डाल देंगे और इसी तरह से सारे बना लेंगे। इसे आप चटनी के साथ में, सॉस के साथ में या फिर मैंने दही, जो तड़के वाला दही है ना, उसके साथ में सर्व किया है, वैसे भी खा सकते हैं, बहुत ही बढ़िया लगता है। बस इसके साथ में ना खट्टी चीज़ होनी चाहिए, खट्टी चीज़ के साथ में बहुत ही बढ़िया लगता है। तो यहाँ पर देखिए मेरे सारे बन चुके हैं। तो बच्चे तो इसे बहुत ही स्वाद से खाते हैं। इसे बनाने के बाद में बच्चे भी खुश और मम्मी भी खुश। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम।